नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Pankaj Ojha. दोस्तों, टीजीटी और LT Grade में पहली रैंक लाने के बाद और उसके बाद फर्स्ट अटेम्प्ट में ugcnet qualify करने के बाद अब धीरे धीरे जो मैंने प्रण लिया था आप लोगों का सही मार्गदर्शन करने का, उसके रिजल्ट्स ढेर सारी संख्या में आने शुरू हो गए हैं। केवीएस में ढेर सारे लोग इंटरनेट, अ, इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई किए हैं। तो बहुत ज़्यादा प्रसन्नता होती है कि जो हमने बीड़ा उठाया था, जो हमने कोशिश की थी कि आप लोगों को मार्गदर्शन करने का, उसका जो, अ, रिजल्ट है उसका वो आना शुरू हो गया है। तो आइए without any further delay, without wasting your time शुरू करते हैं आज की वॉरियर्स ड्रिल 24, जिसमें हम देखेंगे अगेन कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जामिनेशन में आपको हेल्प करेंगे। आइए लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। ये देखिए, In which poem Wordsworth describes the beautiful songs of birds like the woodland linnet and the throstle? ये थ्रॉस्टल नहीं होता, थ्रॉसल होता है, ध्यान में रखिएगा। किस पोम में वर्ड्सवर्थ डिस्क्राइब करते हैं beautiful songs of birds like the woodland linnet and the throstle? बताइए, क्वेश्चन नंबर 1 का जवाब दीजिए। तो यहाँ पर लूसी ग्रे होगा, the tables turn होगा, टिंटन अभी होगा, सॉलिटरी रीपर होगा, क्या होगा आपका जवाब बताएं। क्वेश्चन नंबर 1 की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर भी जवाब देने वाले सबके सब सही हैं। यहाँ पर, अ, the tables turn जवाब देने वाले बिल्कुल सही हैं। Let's move on to next question. The term campus novel is associated with, किस कैंपस नॉवेल जो है उसके साथ किसका नाम जुड़ा है? मार्गरेट ड्रैबल का, केट मिलेट का, किंग्सले एमिस का, ग्राम ग्रीन का। क्वेश्चन नंबर 2 का जवाब देना है। यहाँ किंग्सले एमिस जवाब देने वाले सबके सब सही हैं। आइए इसको देख लेते हैं थोड़ा सा। A campus novel is also called academic novel. क्या कहा जाएगा इसे? एकेडमिक नॉवेल भी कहा जाता है, एकेडमिक नहीं, academic novel. Okay, this is a novel whose main action is set in and around the campus of a university. किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के कैंपस में इसकी सेटिंग होती है कैंपस नॉवेल की। कहने का मतलब जैसे फिल्मों में आप नहीं देखे देखती जो कॉलेज लाइफ पे फिल्में बनती हैं, वैसे जो कॉलेज लाइफ पर जो नॉवेल लिखे जाते हैं उन्हें कैंपस नॉवेल कहते हैं। Okay, campus novel dates back to the early 1950s में, अर्ली नाइनटीन फिफ्टीज़ में इसका चलन आया। The groups of academy 1952 by Mary McCarthy is considered the earliest example of such kind of fiction. ये मैरी मैकार्थी का जो the groups of academy है जो कि 1952 में आता है, ये अर्लीस्ट एग्जाम्पल माना जाता है। और जब आप ये आपसे पूछा जाए कि इसके साथ किसका नाम जुड़ा है तो वो है Kingsley Amis. Who is known as the Shakespeare of Divines for his poetical style. Shakespeare of Divines किसे कहा जाता है उसकी पोइटिकल स्टाइल के लिए? ओके, बताएं, क्वेश्चन नंबर 3 का जवाब दें। तो यहाँ पर सी जवाब देने वाले बिल्कुल सही हैं, जेरमी टेलर को शेक्सपियर ऑफ डिवाइंस कहा जाता है।
दोस्तों, इस प्लेटफॉर्म की सबसे बड़ी हमारी खासियत ये है कि without wasting your precious time और to the point study material दिया जाता है, जो कि आपके, अ, पूरे एक एक क्वेश्चन पे रिसर्च की जाती है। क्वेश्चंस को कहीं से कट कॉपी पेस्ट नहीं किया जाता और जो क्वेश्चन हमें लगता है आपके लिहाज से इंपॉर्टेंट है वही क्वेश्चन हम देते हैं। यही कारण है कि हमारे चाहे ऐप पर हो चाहे यहाँ यूट्यूब पर हो, आप उससे लाभान्वित होते हैं और आपको सफलता भी मिलती है। हमारे पेड कोर्सेज शुरू हैं, lt grade के एग्जाम जैसे कि शेड्यूल्ड हैं, होंगे ही आने वाले दिनों में। अ, उसका न्यूज़पेपर में भी आया था, तो lt grade का पूरा का पूरा कोर्स ले सकते हैं। 90% सिलेबस कवर किया जा चुका है, 10% बचा हुआ है जो कि एग्जाम के पहले करवा दिया जाएगा। टीजीटी का आप पूरा सिलेबस हमारा ले सकते हैं। उसके अलावा यूट्यूब पर आप हमें देख सकते हैं, लाभान्वित हो सकते हैं। ओके, कोई ज़रूरी नहीं कि आप ऐप पर आएँ ही, अगर आप यूट्यूब पर भी अगर आपने समझ लिया, स्ट्रैटेजी समझ ली, तो कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। Who is known as the founder father of romantic comedy? Question number 4 का जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर 4 की बात करें तो यहाँ पर रोमांटिक कॉमेडी की अगर बात आती है तो नाम आता है रॉबर्ट ग्रीन का। ओके, ध्यान में रखिएगा, Robert Greene is the founder and father of romantic comedy. Okay, यहाँ पर ओरिजिन पूरा दिया हुआ है, इसको आप पीडीएफ में आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा, आप देख लीजिएगा। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताइए, एक्सेसिबल की सही स्पेलिंग क्या है? ओके, जो आपकी पहुंच में हो, accessible. Question number 5, question number 5 की अगर बात करें दोस्तों तो क्वेश्चन नंबर 5 में जिन दोस्तों के जवाब यहाँ पर, अ, ए आ रहे हैं वो बिल्कुल सही, accessible. Okay, A double C E double S I B L E, accessible, able to be reached और इजीली ऑब्टेन, जिसे आसानी से प्राप्त किया जा सके। Okay, the resort is easily accessible by road, rail and air. जो रिजॉर्ट है वो आसानी से पहुंचा जा सकता है वहां तक, रोड के जरिए, रेल के जरिए, एयर के जरिए। ऐसे हम इसका प्रयोग करेंगे। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है, हाइपोकॉन्ड्रिया का सही स्पेलिंग बतानी है। चारों विकल्प आपके सामने हैं। क्वेश्चन नंबर 6 का को रिस्पॉन्ड कीजिए। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करें तो हाइपोकॉन्ड्रिया की सही स्पेलिंग यहाँ पर ए वाली होगी, H Y P O C H O N D R I A, ध्यान में रखिएगा। Illness anxiety disorder is chronic mental illness previously known as hypochondria. Okay, anxiety disorder को ही पहले, अ, अ, हाइपोकॉन्ड्रिया कहा जाता था। People with this disorder have a persistent fear that they have a serious or life threatening illness despite few or no symptoms. कोई सिम्टम नहीं होते थे, लेकिन जो इस बीमारी से ग्रस्त लोग रहते थे उनका, उनको ये लगता था कि उनको कोई ऐसी बीमारी है जो लाइफ थ्रेटनिंग है, जो फैटल है।
The foundation story of John Milton's Paradise Lost derives from what text? जो फाउंडेशन स्टोरी है पैराडाइज लॉस्ट की वो किस टेक्स्ट से डिराइव की गई है, आपको ये बताना है। Question number 7, the book of Genesis, the book of Revelations, the Odyssey, Canterbury Tales. Question number 7 की बात करें अगर तो यहाँ ए जवाब देने वाले सही हैं, द बुक ऑफ जेनेसिस सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 8 पर आते हैं। Lie face down, stretch your arms in front, change the voice. Lie face down, stretch your arms in front. Okay, अब इसको वॉइस में बदलिए इस सेंटेंस को। Lie face down, stretch your arms in front, क्या होगा? ए वाला होगा you are face down, arms are be out, outstretched, you should be lying face down with arm outstretched, uh, you should be lying face down, let arm stretched out, let face be down, let arms be stretched out. बताइए क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 8 का जवाब देना है। तो यहाँ डी जवाब देने वाले सबके सब सही होंगे। Let face be down, let arms be stretched out. The idiom hush money means, जो हश मनी होती है, ईडियम है, इसका क्या मतलब होता है? हश मनी का मतलब क्या होता है आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 9 का जवाब देना है। The bribe paid to keep some matter secret, the money received in paper currency, the money received at the time of retirement, the money spent at cinema. क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 9 की अगर बात करें तो यहाँ the bribe paid to keep some matter secret, किसी बात को गुप्त रखने के लिए जो ब्राइब दिया जाता है कि अपना मुंह मत खोलना, ओके, किसी के मतलब मुंह को पैसों से ठूंस देना, अपना मुंह मत खोलना, तो उसके लिए वो हश मनी होती है, ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 10 पर आते हैं दोस्तों। The meaning of idiom a brain wave is, जो ईडियम है अ ब्रेन वेव, उसका क्या मतलब होता है आपको बताना है। Wave passing through one's brain, sudden inspiration, a discovery, a big fuss. क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 10 का जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर बी जवाब देने वाले बिल्कुल सही हैं। जो, अ, अ ब्रेन वेव है उसका मतलब होगा सडन इंस्पिरेशन। क्वेश्चन नंबर 10 में बी जवाब देने वाले सबके सब सही हैं। Let's move on to next question. Gynocriticism focuses on, gynocriticism का फोकस किस चीज़ पर है आपको ये बताना है। किस चीज़ पे फोकस करती है theory? Criticism on women, study of women's writing, criticism by women, criticism of male writers by women writers. Question number 11 में भी जवाब देने वाले सबके सब सही हैं, study of women's writing, okay, that is gynocriticism. Let's move on to next question. पहले देख लेते हैं, gynocriticism is the study of women's writing, महिलाओं ने जो लिखा हुआ है उसका अध्ययन होता है। The term gynocritics was coined by Ellen Showalter, ये ध्यान में रखना है किसके द्वारा ये टर्म कॉइन किया गया, एलन शोवाल्टर द्वारा 1979 में कॉइन किया गया। किस में? टुवार्ड्स फेमिनिस्ट पोएटिक्स में कॉइन किया गया, ये ध्यान में रखिएगा, ये आपके जानने योग्य है।
A lunatic is confined to, जो ल्यूनेटिक होगा वो कहाँ कन्फाइंड रखा जाता है, उसे कहाँ रखा जाता है? ओके, आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 12 का जवाब देना है, तो यहाँ सी हो जाएगा, असाइलम में रखा जाता है। जो ल्यूनेटिक होगा he will be kept in confined to asylum. Lexis refers to, most important one, बताएं क्या होगा। Question number 13, study of selected select word forms, the history of words, all word forms having meaning और, और ग्रामेटिकल functions, the selection of words. क्या होगा क्वेश्चन नंबर 13 का जवाब? यहाँ पर सी जवाब देने वाले सबके सब सही हैं। All word forms having meaning और ग्रामेटिकल फंक्शंस। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे लेक्सिस देख लीजिए, is a term that refers to the vocabulary of language. Okay, एक टर्म है जो लेक्सिस किसे कहा जाता है, vocabulary of a language. It includes all the words of a language in addition to the way those words can be combined in a specific language. Lexis is a Greek term meaning word और स्पीच। इसका अर्थ, शाब्दिक अर्थ भी ध्यान में रखिएगा। One of the following is an epistolary novel. कौन सा है? Pamela the virtue rewarded, the pillars of the earth, war and peace, small Flanders. कौन सा एपिस्टोलरी नॉवेल का एग्जाम्पल है? क्वेश्चन नंबर 14 का जवाब दीजिए। तो पामेला और virtue rewarded is the example of epistolary novel. The word epistolary comes from the word epistle, old French इसकी ओरिजिन है। ओके, ध्यान में रखिएगा, मीनिंग अ लेटर, जिसका अर्थ होता है पत्र, ध्यान में रखिएगा। एपिस्टोलरी नॉवेल और novel told through the medium of letter, पत्राचार के जरिए जो नॉवेल लिखा जाता है उसमें लिखा रहेगा उन्होंने चिट्ठी लिखी, कहने का मतलब पत्र के जरिए जो नॉवेल लिखा जाता है उसमें पूरा का पूरा लेटर राइटिंग ही रहेगी। ओके, उसे एपिस्टोलरी नॉवेल कहेंगे, ध्यान में रखिएगा। In his lectures on Shakespeare's tragedies, A.C. Bradley states that he will not do which of the following? Shakespeare पर अपने लेक्चर्स देते हुए एसी ब्रैडले ने क्या कहा कि वो शेक्सपियर के बारे में क्या चीज़ नहीं करेंगे। Compare Shakespeare to other writers, evaluate and examine Hamlet, C consider anything about Shakespeare's comedies, D discuss any aspect of Shakespeare's philosophy. क्या होगा? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, बताना होगा आपको, इसका जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 15 में ए जवाब सही होगा। उन्होंने कहा कि मैं शेक्सपियर को दूसरे राइटर से कंपेयर नहीं करूंगा। ओके, एसी ब्रैडले ने ऐसा कहा था। क्वाश, क्वाश का सिनोनिम बताइए, आपको बताना है क्वाश का सिनोनिम क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 16, ओके, ह्यूज होगा, सेपरेट होगा, स्मैश होगा, कैंसिल, कैंसिल होगा। क्या हो जाएगा? तो यहाँ क्वाश का अर्थ कैंसिल हो जाएगा सिनोनिम। आइए देख लेते हैं इस वर्ड को। Quash something, to take action to stop something from continuing, किसी चीज़ को जारी रखने से रोक देना, कोई चीज़ जो कंटिन्यू है उसको स्टॉप कर देना, ओके, सप्रेस कर देना, ओवरटर्न कर देना। र्यूमर्स वर क्विकली क्वैश्ड, जो अफवाहें थी उन्हें सप्रेस कर दिया गया, क्वैश कर दिया गया, स्टॉप कर दिया गया। The conviction was later quashed by the court of appeal, तो जो कन्विक्शन था उसका उसको क्वैश कर दिया गया, मतलब उसको स्टॉप कर दिया गया या सप्रेस कर दिया गया या ओवरटर्न कर दिया गया। तो क्वैश का क्या अर्थ होता है आपको समझ में आ गया होगा। Vagrant, V A G R A N T, vagrant का एंटोनिम क्या होगा आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 17। वैग्रेंट जो है वो अस्थाई नहीं है, वो एक जगह पर नहीं ठहरता, लेकिन इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? स्टेशनरी हो जाएगा। आइए इस वर्ड को भी देख लेते हैं। ये है vagrant, one who has no established residence or wanders idly from place to place without lawful or visible means of support. एक जगह से दूसरी जगह ये घूमता रहेगा, एक, इसके पास कोई परमानेंट रेजिडेंस नहीं होगा, ओके, तो उसे क्या बोलेंगे? वेग्रेंट बोलेंगे। सिनोनिम क्या हो जाएगा? वांडरर हो जाएगा, रोवर हो जाएगा, नोमेडिक हो जाएगा। एंटोनिम क्या हो जाएगा? स्टेबल हो जाएगा, स्टैटिक हो जाएगा, सेटल्ड हो जाएगा। ध्यान में रखिएगा। The accused was a vagrant who travelled around sleeping in parks and bus shelters. जो अक्यूज है, दो, दोषी है, वो वैग्रेंट है जो कि, अ, हर जगह घूमता रहता है और वो सोता कहाँ है? पार्क में सोता है या, अ, एंड बस शेल्टर में सोता है, बस स्टैंड जिसे कहते हैं। Who is Harold Cleaver in Galsworthy's Justice? Harold Cleaver कौन है गैल्सवर्दी की जस्टिस में? ये जो कैरेक्टर आता है वो कौन है? डिफेंस काउंसिल, जज, managing clerk, government counsel. Question number 18 की बात करें तो यहाँ डी जवाब देने वाले सबके सब सही हैं and it is a most important question, most important, ध्यान में रखिएगा आप। What does Socrates mean when in Plato's Lawn he says poets are nothing but the interpreters of gods? What does Socrates mean when in Plato's Lawn he says, uh, poets are nothing but the interpreters of gods? जब वो ये कहते हैं तो उनका क्या मतलब होता है सोक्रेटिस का? ओके, आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 19 का जवाब देना है। क्या होगा उत्तर? The poets are the makers of their poems, the poets are actually aware of goods in composing their poems. See, the poets are, uh, divinely passed when they compose their poems. The poets first hear what God say, then put them into words. क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 19 का जवाब देना है आपको।
What does Socrates mean when in Plato's Lawn he says poets are nothing but the interpreters of gods? वो देवताओं के इंटरप्रेटर्स हैं पोएट्स और कुछ नहीं हैं, तो उनका क्या मतलब है। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें दोस्तों तो यहाँ सी जवाब देने वाले सबके सब सही हैं। जिन लोगों के भी जवाब यहाँ सी आ रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर सी है, the poets are divinely possessed when they compose their poems. वो जब, जब पोएट हैं डिवाइनली पजेस्ड हो जाते हैं जब वो अपनी पोएम को कंपोज करते हैं। कहने का मतलब कविता लिखते वक्त उसमें उनमें कुछ न कुछ डिवाइन पोजीशन आ जाता है, उनमें कुछ न कुछ किसी न किसी कोई न कोई देवी या कोई न देवता उनके ऊपर आ जाता है, ऐसा कुछ। Question number 20, how many times did Robert Frost got Pulitzer Prize? कितनी टाइम रॉबर्ट फ्रॉस्ट को पुलित्जर प्राइज मिला है? Question number 20, 2 4 5 1, an easy one. Question number 20 का जवाब दीजिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी आपका जवाब हो जाएगा 4। तो दोस्तों ये थे आज के 20 क्वेश्चंस जो वॉरियर्स की तरफ से आपको लाए गए और इन क्वेश्चंस को एडिट किया वसुंधरा मैम ने। Thank you very much to all of you, God bless you all.